दोस्तों अगर नहीं करते रात को सोते समय औरत के साथ ये एक गुप्त काम तो उम्र भर रोते रहोगे। दोस्तों उससे पहले आईए जानते हैं अगर औरत के ये अंग बड़े हैं तो वो है बहुत भग्यशली। कौन से अंग आईए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को शेयर कर दिजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों भारतिये संस्कृती में महिलाओं को पुज्य माना गया है उन्हें सबसे उच्चे सम्मान प्राप्थ हैं यही वजह है कि हमारे यहां कन्याओं के पूजन की परंपरा है। दोस्तों गरूर पुरान और समुद्र शास्तर की बात करें तो इसमें महिलाओं के आंगों के बारे में विस्तार से बताया गया है। बड़े अंगों का भी अलग अलग फल बताया गया है। शायत यही वजह है कि हमारे घर के बुजुर्ग विवाह के लिए लड़की देखने जाते थे तो शारिरिक सुंदर्ता की बजाए बारिका की शारिरिक अंगों और लक्षणों पर अधिक गौर करते थे। आईए अब हम आपको बताते हैं कि महियाओं के कौन से अंग अगर बड़े हैं तो वो पती और परिवार के लिए भागिश अली उनके भाग्य को बदलने वाली होती है और उनके लिए बहुत ही शुभग होती है। तो आईए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों नंबर एक है लंब बालों वाली महिलाएं पदमिनी होती है अर्थात उच्चकोटी की होती है। लंबे और रिश्मी बाल शुभता और सौंदर्य का प्रतिक है। अगर आप भगवती देवी का कोई भी चित्र या प्रतिमा देखेंगे तो पाएंगे कि उनके बाल लंबे होते हैं। लंबे महिलाओं की गरदन लंबी होती है वे अईश्वर्य शालीनी होती है। इनके पास सम्पुर्ण वहभव होता है और इनके रहते पती को कभी भी पैसों की कमी नहीं होती है। इनके बड़े वक्ष स्थोलों को सौभाग्य के रूप में प्रस्तूत किया है। ऐसी महिलाएं पती के लिए एक तरह से तारणहार होती है। इनकी संतान भी अपेक्षा कृत ज्यादा बहतर और सफल होती है। नमबर चार है मानसल और पुष्ट जंघाएं। मानसल और पुष्ट जंघाएं भी सौभाग्य jogosिल होने का प्रतिक होती है। सामुदरिक शास्तर के अनुसार जिन महिलाओं की जंघाएं पुष्ट और मानसल होती है तो वो औरत बहुत ही भागयशली होती है। इनके कारण ही पती को मकान और वाहन आदी का सुख बहतर ढंग से प्राप्थ होता है। पतली और विक्रुत जंगाओं को शास्त्रों में अच्छा नहीं माना गया है। दोस्तों बड़ी आखों वाली महिलाएं बहुत ही सोभगेशली होती है। वे विदुशी, विवेक्षिल और बहुत ही समझदार होती है। ये पूरे परिवार के लिए शुभव होती है और विपत्ती आने पर अपने सुझबुझ से पूरे परिवार को संभाल लेती है। इ ये हर विपत्ती का सामना करने में सक्षम होती है। इनके कारण पूरा परिवार सुरक्षित रहता है। इसके अलवा सामान्य सीर और सामान्य आकार के कानवाली महिलाएं परिवार के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। दोस्तों नमबर साथ है पैर और उंगलियां सामुदरिक शास्तर में महिलाओं के हाथ और पैरों के आकार को विशेश महत्व दिया गया है सामान्य आकार के चिकने पैरों वाली महिलाएं एक तरह से लक्षमी स्वरूप होती है इनके पैरों की सबसे छोटी उंगली कुछ लंबी और भूमी को स्पर्श करती हुई होती है ये महिलाएं बहुत ही सौभागे शाली और पती के लिए लखी होती है इसी तरह हाथों की मध्यम आकर की उंगलियों और चिकने हाथों वाली महिलाएं भी बहुत ही लखी साबित होती है अब दोस्तों आईए जानते हैं कि अवरत के साथ रोज रात को कौन सा काम अवश्य करना चाहिए दोस्तों आचारिय चानकीजी के अनुसार रात को सोते समय अवरत को अगर रोज प्यार करोगे तो आपका शादी शुदा जीवन स्वर्ग बन जाएगा और अगर नहीं करते तो आपका रिष्टा धीरे-धीरे कमजोर होता चला जाएगा और आपका जीवन नर्क बन जाएगा इसलिए दोस्तों रोज रात को सोते समय अपनी पत्नी को प्यार करके ही सोना चाहिए और दोस्तों अगर सोते समय आप ये एक गुप्त काम नहीं करोगे तो उम्र भर रोते रहोगे दोस्तों अगर आप ये गुप्त काम करते हैं तो आपकी पत्नी आपके पैर धोएगी और आपके तलवे चाटेगी तो दोस्तों ये थे आज के कुछ अनमोल वचन जो हमने आपके साथ शेर किये अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा दोस्तों को शेर जरूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक की लिए गुडबाई और थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो